विधान सभा द्यक्ष के आदेश पर कोट द्वार में चला नगर निगम का बुल्डोजर देखिए कोट द्वार से वरेंदर रावत की रिपोर्ट छेत्रे विधायक एम उप्खंड विधान सभा ध्यक्ष्रेमती रितू खंदूरी द्वारा नगर की अतिकर्मन हटाए जाने के आदेश पेर आज कोट द्वार नगर निगम काबुल डोजर चला नगर आयुक तुवावो गुफता ने बताया कि लोगों को अपने अतिकर्मन हटाने के लिए निगम द्वारा तीन महा पूर्व नोटिस जारी कर अतिकर्मन हटाने को कहा गया था उस वक्त व्यापारियो द्वारा समय मांगे जाने पर निगम द्वारा तीन महा का समय दिया गया था कुछ व्यापारियो द्वारा गोखले मार्ग पर अपने अतिकर्म निगम द्वारा आज देवी रोड से अतिकर्मन हटाया गया नगर निगम ने 48 घंटे का समय अतिकर्मन कारियों को अतिकर्मन हटाने को दिया है। निगम की चीम अतिकर्मन हटायेगी साथ ही अतिकर्मन हटाने में जो भी खर्चाएगा वह व्यापारी से वसूला जाएगा। इसके अलावा सरकारी काम में बाधा डाले जाने पर मुकत्मा भी दर्ज किया जाएगा। बताया जाता है कि सतंबर 2023 में भी गोकले मार्ग के व्यापारियों को निगम द्वारा अतिकर्मन हटाने के नोटिस दिये जाने के साथ ही चीन ही करण भी किया गया था। लेकिन व्यापारियों द्वारा अतिकर्मन नहीं हटाए गए इस मामले में विधान सबाद्यक श्रितु खंडोरी से बार बार कुछ लोगों द्वारा अतिकर्मन की शिकायत की जा रही थी। कुछ दिन पहले जलादिकारी पोडी डॉक्टर आशिस चोहान ने बाठक में अतिकर्मन हटाने के आदेश दिये थे। देवी रोड पर मीठ की दुकानों के बहार से अतिकर्मन हटाए गया। गोकले मार्ग पर कुछ व्यापारियों ने आज स्वेम अतिकर्मन तोड़ने की शुरुआत की है। कि आज स्वेम पिश्ट दॉड़ने की तोड़ने की अतिकर्मन हटान विसे बाठक में आपने अधी आज यह दोड़ने के आज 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 हो रहा है मत्तल्य कुछ अधु तो है ला मता कुछ उत्व है रहा है आप बदावने लगावाय तो पूरा में हैं तो थे आप ए जो पुरानी चीज़े उसको भी तो रिपेर करवाऊंगा अब अगर व्यापारियों के आप आगे वो तो पुर्दे तो रिपेरिंग भी तो करवाऊंगा फिर श्रट दृटो हुत श्राहन वार,たटी सुत में ने परिवाऊंगा थो पूरफ परुबाऊंगा लेगे रिसवी सिर्सक्रण करेंगे भी तो स्थे व्यां Gentiles करदे अध्यू इतर पुर्ण करेंगे व्या? कि डप्रग्र करें कि अ हूं कर दो